नमस्कार, मैं करिश्मा सिंह। आज हम औरंगाबाद बिहार के अरिहंत क्लासेस में मौजूद हैं, जहां पर आठवीं, नौवीं, दसवीं के बच्चों को अलग-अलग विषयों की क्लास दी जाती है। हमारे साथ फिजिक्स के विशेषज्ञ बैठे हुए हैं, ये जो कि अरिहंत क्लासेस में पढ़ाते हैं। अभी हाँ, बच्चों का दसवीं का कल से परीक्षा शुरुआत हुआ है। कल मैथ का विषय था, आज साइंस है। बच्चों का पेपर कैसा रहा, क्या परीक्षा में आने वाला है, उन्हें किन किन बिंदुओं पर का ध्यान देना चाहिए, कैसे प्रश्न को हल करना चाहिए और कैसे वो आत्म आत्मविश्वास के साथ परीक्षा देने जाएं। हमारे साथ सर बैठे हुए हैं, इनसे बातचीत करेंगे और जानकारी लेंगे कि किन चीज़ों का परीक्षा में ध्यान देना चाहिए, कैसे परीक्षा देनी चाहिए। आप फिजिक्स के शिक्षक हैं यहाँ पर। आज बच्चों का साइंस का एग्ज़ाम था और तो आप उन कुछ अलग-अलग विषयों के बारे में या जो आपका विषय है उसके बारे में बताएं, तरीके से किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए और कैसे प्रश्न को हल करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर जो बच्चे हमारे आते हैं गांव देहात से, वो बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं कि सवाल को कैसे हल करें। इन्हीं कंफ्यूजन में वो एग्ज़ाम देते हैं और उनका आ जा आते हुए जो भी प्रश्न उनको आता है, आने के बाद भी छूट जाता है।
जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं कि भारत सरकार के द्वारा या बिहार सरकार के द्वारा अभी जो सिलेबस है बिल्कुल सब एनसीईआरटी को ही फॉलो कर रहे हैं। तो एनसीईआरटी के किताब को सबसे पहले हमारा जो है एक सिलेबस के तौर पे देखना चाहिए और उसके हर एक चैप्टर को बहुत बढ़िया से और बारीकी से पढ़ना चाहिए। अभी जैसे कि अभी एग्ज़ाम हो रहा है तो इस टाइम तो हम लोग पूरा जो है चैप्टर एक बार में रिवाइज नहीं कर सकते हैं। तो इसमें क्या करना चाहिए, जो मेन मेन टॉपिक है उसका बस उसको एक शॉर्ट रीडिंग दे करके और हम लोगों को जाना चाहिए सैम्पल पेपर पे। सैम्पल क्वेश्चन पेपर होता है या क्वेश्चन बैंक होता है, तो क्वेश्चन बैंक में अगर आपको किसी चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई समस्या है तो उसमें जा कर के जो क्वेश्चन उसमें दिए हुए हैं उस क्वेश्चन को एक बार आप रीड कीजिए और उसका न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। खास करके फिजिक्स में आपका न्यूमेरिकल एक चैप्टर है इलेक्ट्रिसिटी और लाइट, तो लाइट से आपका न्यूमेरिकल आता है और इलेक्ट्रिसिटी से, और बाकी एक चैप्टर है मैग्नेटिज्म, उसके अंदर आपका थ्योरेटिकल पार्ट है, तो उसमें आप जाकर के क्वेश्चन आंसर बस अगर याद कर लेते हैं सिर्फ क्वेश्चन बैंक से और सैम्पल पेपर से एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे सैम्पल पेपर प्रैक्टिस करने से क्या होता है कि आपको एग्जाम में जो पेपर आता है वैसा आपको महसूस होगा वहाँ पे और एक फीलिंग आएगा। जब एग्जाम में आप देने जाएंगे परीक्षा तो आपको लगेगा नहीं कि मतलब हम कुछ इसको फर्स्ट टाइम सॉल्व करेंगे, लगेगा कि हम पहले एक क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। वैसे ही बाकी हम लोग तो यहाँ पे मान लीजिए अभी पढ़ा रहे हैं, साइंस पढ़ा रहे हैं, कभी बच्चों का ज़रूरत होता है तो हम मैथ भी पढ़ाते हैं, कभी ज़रूरत होता है तो एसएसटी में भी गाइड कर देते हैं। तो इस तरह से हर एक विषय का अगर बात करें तो सबका तैयारी यही होगा। एनसीईआरटी किताब के हर एक चैप्टर को आप एक बार समरी एक बार कर लीजिए, रिकैप कर लीजिए, एक बार थ्रू आउट पढ़ लीजिए और उसके बाद क्वेश्चन बैंक पे जाना है। उस चैप्टर के क्वेश्चन बैंक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको एक बार पढ़ लीजिए बढ़िया से और सैंपल पेपर से जा करके उसका प्रैक्टिस करना है। सैंपल पेपर क्या होता है, जिसमें आपको जिस तरह से एग्जाम में पेपर सेट होता है उसी प्रकार से आपका 20 क्वेश्चन का 30 क्वेश्चन का सेट होता है, उसको आप एक बार सॉल्व कर लीजिए। और बात करते हैं मैथ का, तो मैथ में थोड़ा सा स्ट्रेटजी में हम बदलाव चाहेंगे। वहाँ पे आपको पेपर को एक बार पढ़ना है और स्टार्ट करना है जो सबसे लास्ट सेक्शन है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मार्क्स का जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वो क्या होता है कि एक पैसेज दिया रहता है, उसको पढ़ करके और उसको सॉल्व करना होता है। तो आखिर समय में आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं, आपको स्टार्टिंग में ही समय दे करके उसको सॉल्व करना होगा। और लास्ट में हमको जाना चाहिए सेक्शन ए में, जहाँ के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है, ताकि अगर मान लीजिए छूटेगा भी तो एक आध नंबर का क्वेश्चन छूटेगा और वो भी आप मान लीजिए मतलब अपने अनुमान से अगर लगेगा कि हाँ ए बी सी में से अगर नहीं भी कुछ समझ में आया तो ए बी सी कुछ टिक करके निकल सकते हैं, लेकिन लास्ट टाइम में आप बड़ा क्वेश्चन को पढ़ करके अटेम्प्ट नहीं कर सकते हैं।
जैसा कि आप बताएँ, यहाँ पे आप पहले से भी बच्चों का क्लास लेते हैं, तो जो भी कल मैथ्स का परीक्षा था, आप मैथ्स की भी क्लास लेते हैं, तो बच्चों का कैसा रहा कल का अनुभव, कैसा रहा है परीक्षा देने के बाद कि कैसा परीक्षा गया, कैसा सवाल आया था आपसे, तो बच्चे शेयर किए होंगे?
हाँ, बच्चे हमसे शेयर किए और हम भी जो जिन बच्चों के को पढ़ाते हैं उनसे हम बराबर कांटेक्ट में रहते हैं, उनसे फ़ोन से बात होते रहती है और वो भी हमसे संपर्क करते हैं कि मतलब क्वेश्चन कैसा हुआ था और क्या हुआ। तो मतलब क्वेश्चन का जो लेवल था वो बिल्कुल सामान्य था, मतलब बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं था, साधारण सामान्य क्वेश्चन था। और उसमें आ, कुछ बच्चे जो हैं वहाँ पे जैसे ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन था उसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन उनको एक दो क्वेश्चन में हो रहा था, मतलब वो कंफ्यूज थे कि इसमें ऑप्शन ए होगा बी होगा, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में उनको थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा था। बाकी जो मतलब सॉल्व करने वाला क्वेश्चन था उसमें उन्होंने मतलब बहुत अच्छा स्कोर किया है, मतलब बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। बाकी ऑब्जेक्टिव में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम था, लेकिन मिला जुला करके जो भी बच्चे यहाँ से एग्जाम दे रहे थे उनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है।
जैसे महीनों पहले से तैयारी चलती है, सिलेबस कंप्लीट होने के बाद अलग-अलग सैंपल पेपर से जो भी पिछले अब पहले का जो भी प्रश्न आया उससे भी आप लोग सॉल्व करवाते हैं, तो क्या बच्चों का कैसा कहना रहेगा, उनसे कुछ भी मतलब 20% 50% क्वेश्चन मैच किया था तैयारी के अनुसार?
जी बच्चों से जैसा कि मेरा भी एक अपना पर्सनल अनुभव है पढ़ाने का, तो अभी तक हम टीचिंग का अनुभव से ये कह सकते हैं कि अभी जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में वो हमारे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का ही कलेक्शन होता है। उसी में से कोई क्वेश्चन जो है 2020 में जो पूछा गया क्वेश्चन है 2022 में पूछ लिया जाता है, 2021 का 2023 में पूछ लिया जाता है। तो मतलब जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो कलेक्शन होता है उसी में से क्वेश्चन को पूछा जाता है। हाँ, थोड़ा बहुत अभी जो है पैटर्न में चेंज आया है, जैसे पहले एजर्शन रीजन नहीं पूछा जाता था, अभी कुछ कुछ स्टेटमेंट और रीजन ऐसा करके कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पैटर्न चेंज रहेगा लेकिन क्वेश्चन सब वहीं से उठाया जाता है जो पहले से आता है। थोड़ा बहुत जो है क्वेश्चन इस इस बार जो है एनालिटिकल बेस्ड हो गया है। जैसे पहले जो था कि मतलब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन होता था, लेकिन अब थोड़ा सा उसको एक रियल लाइफ सिचुएशन दे करके और उससे जो है क्वेश्चन डिराइव किया जाता है। जैसे आपको जो है इसका जो है एप्लीकेशन समझ में आए बच्चों को कि हम लोग जो मैथ पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, उसका रियल लाइफ में क्या एप्लीकेशन है। लेकिन क्वेश्चन का जो कलेक्शन होता है, जो क्वेश्चन पूछा जाता है, वो प्रीवियस ईयर में जो आज तक क्वेश्चन पूछा गया है उसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन उठा करके दिया जाता है।
आप एज अ टीचर, शिक्षक होने के साथ आप अपने बच्चों के लिए कुछ छोटा सा मैसेज दें, किस तरीके से वो एग्ज़ाम सेंटर पर जाएं और कितने कॉन्फिडेंस के साथ वो अपना एग्ज़ाम दें।
देखिए, जैसे कि मैं एक शिक्षक हूँ और इससे पहले मैं भी एक छात्र था, तो एज ए स्टूडेंट मैं भी इस प्रेशर को फील कर रहा था, महसूस कर रहा था। तो हम एज ए शिक्षक बच्चों को यही बताना चाहेंगे कि आप लोग जो है, जो भी आप पढ़े हैं, कम पढ़े हैं, ज़्यादा पढ़े हैं, अभी आप लोगों का प्रायोरिटी ये होना चाहिए कि आप अपना जो भी है एक कॉन्फिडेंस अपने अंदर लाइए कि हम जो पढ़े हैं वो पर्याप्त है और जो दबाव आप महसूस कर रहे हैं ये सारे बच्चे दबाव महसूस कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप ऐसा महसूस कर रहे हैं। अभी जितने भी बच्चे यहाँ पे एग्जाम दे रहे हैं सबके अंदर यही भावना है कि मतलब हम अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, हमारा तैयारी अच्छा है कि नहीं। तो इसका सबसे अच्छा अगर कोई मतलब आपका दोस्त हो सकता है बताने वाला कि मतलब आपका तैयारी कैसा है, तो आपका होता है सैम्पल पेपर। आप सैम्पल पेपर में जाइए, जो भी एग्जाम है, साइंस का हो, मैथ का हो, एसएसटी का हो, उसका एक सैम्पल पेपर बनाइए और उसमें से आप देखिए कि आपका जो है कितना परसेंट क्वेश्चन सही हो रहा है। अभी आपको अगर लग रहा है कि सत्तर परसेंट सही हो रहा है तो एग्जाम में आपका जो है एट्टी परसेंट सही होगा। जो सैम्पल पेपर का जो क्वेश्चन का रेंज होता है उससे आसान ही होता है जो आपका रियल क्वेश्चन पेपर होता है। दूसरी चीज़ कि आपको जिस एरिया में आपको लग रहा है कि अभी दिक्कत हो रहा है तो उसका जो है आप जाइए क्वेश्चन बैंक पे और सिर्फ उस टॉपिक का क्वेश्चन बैंक से आप तैयारी कीजिए। आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अभी आप सैम्पल पेपर बनाइए और जिस एरिया में आपको दिक्कत हो रहा है, जिस टॉपिक में, उस टॉपिक का सिर्फ क्वेश्चन आंसर आप लोग याद कर लीजिए और उसको समराइज करने की कोशिश कीजिए, रटने की कोशिश कीजिए। और वही एग्जाम में जो है रिपीट होता है, प्रीवियस ईयर वाला ही रिपीट होता है।
धन्यवाद सर। आज हमारे साथ औरंगाबाद बिहार के अरिहंत क्लास के फिजिक्स के शिक्षक मौजूद थे, जिन्होंने बच्चों को काफ़ी जानकारी दी कि परीक्षा कैसी देनी चाहिए, किन तैयारियों के साथ जाना चाहिए, प्रश्न को कैसे हल करना चाहिए, सबसे पहले किन प्रश्नों पर जाना चाहिए और कितने अच्छी तैयारियों के साथ, किन कॉन्फिडेंस के साथ जाना चाहिए। आगे की जानकारी के लिए बने रहें हमारे साथ। कैमरामैन अंकित के साथ मैं करिश्मा सिंह, sityog news, aurngabad, बिहार।